यहाँ पर जो खड़े हैं ये सब के सब EX Army मैन हैं, इन्होंने अपनी सेवाएं देश के लिए दी हैं। जिस तरह से आरोप लगते हैं प्रधानमंत्री के ऊपर कई बार कि ये सेना का उपयोग कर लेते हैं वोट के लिए, ऐसे बहुत सारे आरोप लगते हैं इनके ऊपर।
जब मोदी जी बाहर प्रधानमंत्री जाते हैं तो दूसरे देशों के प्रधानमंत्री पहली बार देखा कि उनके पांव छूते हैं, आंखों में आंसू आते हैं हमारे, देखो कैसा आदमी जा रहा है और कितना तगड़ा आदमी जा रहा है।
अखिलेश को बड़े इससे सोचना चाहिए, तू अपने बाप का नहीं हो सका, तू जनता का क्या होगा। तू बाप को ही तूने दरकिनार कर दिया जिसने ये उस सपा को खड़ा किया था।
कैप्टन अभिनंदन एक दिन में ऐसे चुटकी में वापस आया, अगर कांग्रेस सरकार होती तो डेड बॉडी आती।
और वो पत्थर मारने वाले सारे गायब हो गए जिनको 500 रुपए देकर वो रोज पत्थर मारने के लिए लाते थे।
पत्थर मारने वाले सब गायब हो गए,
वो सब गायब हो गए, अभी कोई पत्थर मारने वाला नहीं है। नंबर दो बात, गरीबी खत्म करते करते नेहरू जी लगे हैं गरीबी खत्म करना, इंदिरा जी ने बोला मैं गरीबी को खत्म करूंगा, राजीव गांधी है मैं गरीबी को खत्म करूंगा, अब rahul gandhi बोला मैं खटाखट ही गरीबी को एक झटके के साथ कर दे, पे तू अब हमारे को बता करेगा कैसे, कैसे खत-, खत्म करेगा उस गरीबी को भी? क्या तेरे पास है? वो तो है नहीं, वो वो ही मशीन आ गई कि उधर से मैं आलू डालूंगा उधर से सोना निकलेगा, तब मेरे ख्याल तक वो भी नहीं निकलेगा। अभी तक वो मशीन का उद्घाटन भी नहीं हुआ, कहाँ है वो मशीन?
आज हम हिमाचल प्रदेश की हमीरपुर लोकसभा में हैं, जहां से चार बार के सांसद अनुराग ठाकुर भारतीय जनता पार्टी से चुनाव लड़ रहे हैं, कांग्रेस से रायजादा चुनाव लड़ रहे हैं। और यहाँ पर मैं जानने आया हूँ, ये जो गांव है एक छोटा सा गांव, पहाड़ से थोड़ा नीचे आएंगे लगभग 500 मीटर चल के तो इस गांव में आप पहुंचेंगे। और ये ऐसा गांव है हमीरपुर का जिसका सेना में बहुत बड़ा योगदान रहा है। यहाँ पर जो खड़े हैं ये सब के सब EX Army मैन हैं, इन्होंने अपनी सेवाएं देश के लिए दी हैं और इनसे ही मैं बातचीत करने के लिए यहाँ पर आया हूँ स्पेशल कि ये लोग चुनाव को लेकर क्या सोचते हैं, इनकी क्या राय इस चुनाव को लेकर है। क्या नाम है आपका?
मेरा एक्स सूबेदार शमशेर सिंह और मैं जी मैं जिम्मे मैं शिमला से रिटायर हुआ था, लास्ट पोस्टिंग मेरी शिमला में थी और मैं एनसीसी में था, तो वहाँ से मैं रिटायरमेंट मेरी 2013 में रिटायरमेंट हुई थी।
एक्स सूबेदार शमशेर सिंह है। लास्ट पोस्टिंग कहाँ रही थी सूबेदार साहब? जी। हम्म,
और उसके बाद मैं आकर घर में अपने पूरे परिवार के साथ रह रहा हूँ और पार्टी के साथ भी हम योगदान देते रहते हैं।
हम्म। आज मैं आपसे एक चीज जानने आया हूँ, आज जो EX Army मैन है वो क्या सोचते हैं देश के बारे में, हमारा देश कहाँ खड़ा है, कैसे आप इस चीज को देख रहे हैं?
देखिए, जो मेरा मानना है कि हमारे देश अगर सुरक्षित है, जैसे मोदी जी के हाथ में हमारा देश इतना सुरक्षित है, हमने तकरीबन हम 1983 में हम आर्मी में चले गए थे, तो हमने तकरीबन तीस साल मैंने नौकरी की आर्मी की और तीस साल के बाद मैं रिटायरमेंट हुआ।
हाँ, हम्म,
तो जो पहले थे सिस्टम कि हमें अगर आगे से गोली भी आ जाती तो पूछना पड़ता था कि हम फायर करें ना करें, मगर मोदी जी के आने के बाद हमारे को इतना होगा कि हमारे पास पूरी मैन पावर फुल पावर आ गई है कि आप गोली का जवाब गोली का, और जो भी आपको हथियार वाला मिलता है तो इसका मतलब वो आतंकवादी अटैक करे हमारे ऊपर, तो हम उसके उसी गोली का जवाब गोली से देते थे। मगर अभी हमारा देश इतना सुरक्षित हो गया, हमारी सीमा इतनी सुरक्षित हो गई है कि हमें किसी को पूछने की जरूरत नहीं पड़ती है कि आगे से कौन आ रहा क्या आ रहा है। अगर हमारे लाइन ऑफ कंट्रोल जो है सारे तारबंदी हुई है, बड़ी अच्छी तारबंदी हुई है, और हम ज़्यादा से ज़्यादा रात दिन हमारे जो सैनिक भाई हैं रात दिन एक करके वो मेहनत करते ताकि कोई भी ऐसा आदमी अंदर ना आए जिससे कि हमारे जो कर्मचारी हैं देश के काम करते हैं, लोकल पॉपुलेशन है, उनको कोई ऐसी कैजुअल्टी ना पाए। तो हम रात दिन इसके ऊपर एलओसी के ऊपर या किसी काम करते हैं।
लेकिन जिस तरह से आरोप लगते हैं प्रधानमंत्री के ऊपर कई बार कि ये सेना का उपयोग कर लेते हैं वोट के लिए, सेना के लोगों का उपयोग कर लेते हैं, उनके नाम का उपयोग कर लेते हैं वोट पाने के लिए, ऐसे बहुत सारे आरोप लगते हैं इनके ऊपर।
नहीं, ये तो देखो, ये तो जो विपक्ष होता है उसको अपने वोट लेने होते हैं, अपने आप को हाईलाइट करना होता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। मोदी जी ने वही काम कर ले जो कि देश के हित का है, वही ऑर्डर आते हैं जो देश के हित के लिए बड़े कमांडरों को उनके जरिए हमारे तक पहुंचते हैं। और अभी हम रिटायरमेंट है, मगर अभी तक जो भी हम सुनते हैं और जो भी हो रहा है वो देश के हित के लिए हो रहा है। और सबसे बड़ी बात है कि देश है तो हम हैं, देश है तो तब धर्म है हमारा। धर्म पहले नहीं है, धर्म तो बाद में आएगा। पहले देश हमारा सुरक्षित है तो हमारा धर्म है। हमारा देश ही नहीं सुरक्षित होगा, किसी के हाथ में सुरक्षित ही नहीं होगा, तो हमारा धर्म कहाँ से होगा? तो वही पाँच सौ साल पहले वाला मुगलों का राज आ जाएगा कि जिसको लाठी उसकी मारेंगे तोड़ेंगे आकर और देश को जिसको भी कुछ भी कर सकते। मगर नहीं, इस वक्त हमारा देश बड़े सुरक्षित हाथों में है। और हमारे यहाँ से अनुराग भाई जो कि यहाँ से अभी छठी बार जीत कर जाएंगे वो, तो वो बहुत हम उनको बहुत ज़्यादा से ज़्यादा वोटों के द्वारा हम उनको लोकसभा में भेजेंगे और दोबारा वो मंत्री बनेंगे और मोदी जी प्रधानमंत्री बनेंगे।
क्या लगता है जो अनुराग ठाकुर है, इनके कुछ दो चार पांच काम ऐसे याद है सूबेदार जी आपको कि हाँ अनुराग ने ये किया है हमीरपुर के लिए, ये पांच काम हमीरपुर के लिए अनुराग ने किए हैं?
सर यहाँ देखो एमएस बिलासपुर में और कम समय में, जबकि किसी को ठेका दे देते तो आठ आठ दस दस एक पुल का ही काम चल रहा था, मगर ये चार तीन चार सालों में तैयार होकर अभी वो मरीज भी वहां पर जा रहे हैं, सब जा रहे हैं। यहाँ पर मेडिकल हब अपना ये बना है, हॉस्पिटल बन रहा है यहाँ पर रंगस में बन रहा है। उसके बाद यूनिवर्सिटी बन, देहरा में यूनिवर्सिटी बन रही है। अच्छा स्टेडियम हमारा स्टेडियम देखो, धर्मशाला में स्टेडियम देखो, इंटरनेशनल वाले हमारे ये अपने ये मैच हो रहा है। और क्या चाहते देश के? एनआईटी, हमारी एनआईटी को देखो, रोड देखो हमारे, जो इतना रोड हमारे एनएच बन रहा है, इतना जाके मतलब इतने अच्छे रोड बन गए, इतनी सुरंगें हमारे मंडी को ले अगर मनाली को जाते हैं तो वो जो छः छः सात सात घंटे का रास्ता था, आज तीन घंटे में हम वहाँ पर पहुँच रहे हैं। इस
वापिस आता हूं आप तक भी। आपका क्या नाम है?
एक्स सूबेदार राजकुमार।
एक्स सूबेदार राजकुमार जी, आप क्या सोचते हैं आज देश की स्थिति में किस सिचुएशन में हमारा देश है?
देश हमारा बहुत आगे जा चुका है, आगे चुका है।
आगे जा चुका है,
मोदी की अगुवाई में जो है देश बहुत तरक्की कर रहा है, ये दुनिया देख रही है। जब मोदी जी बाहर प्रधानमंत्री जाते हैं तो दूसरे देशों के प्रधानमंत्री पहली बार देखा कि उनके पाँव छूते हैं, आंखों में आंसू आते हैं हमारे।
हाँ।
देखो कैसा आदमी जा रहा है और कितना तगड़ा आदमी जा रहा है।
अच्छा लगता है जब प्रधानमंत्री ऐसे जाते हैं,
जब प्रधानमंत्री बाहर जाता है तो हमारा भी जो सीना है चौड़ा हो जाता है, पन वाला होता हो जाता है।
छप्पन वाला हो जाता है। लेकिन rahul gandhi तो कहते हैं अरे मेरे नाम से कांपता है प्रधानमंत्री, डरता है।
rahul gandhi तो पप्पू है, वो माँ ने बोला कि देखो किसान आए तो खेतों से कीचड़ लगा हुआ था, तो बोला जब हमारी सरकार आएगी तो टाइलें लगवा देंगे। तो उसका देखो क्या दिमाग है, क्या सोच है, वो प्रधानमंत्री बनने के लायक है या नहीं है, आप ही सोचो।
तो कुछ लोग तो कहते हैं जो सेना के रिटायर्ड लोग आज कांग्रेस के साथ खड़े हैं, वो कांग्रेस को वोट करने जा रहे हैं इस चुनाव में, कांग्रेस को जिताने जा रहे हैं, rahul gandhi को प्रधानमंत्री बनाने जा रहे हैं।
अगर सेना के रिटायर लोग कांग्रेस के साथ खड़े हैं तो ये उनका जो है गलत सोच है, लेकिन नहीं, मैं मानता हूं कि सेना के रिटायर लोग जो हैं, जो भारतीय जनता पार्टी साथ खड़े हैं। कैप्टन अभिनंदन एक दिन में ऐसे चुटकी में वापस आया। अगर कांग्रेस सरकार होती तो डेड बॉडी आती, तो नहीं आता जिंदा अभिनंदन, नहीं आता।
नहीं आता,
ये छपंजा इंच की छाती थी, बोला जल्दी छोड़ दो, अमेरिका ने बोला नहीं तो खत्म है आपका काम,
नहीं तो काम खत्म हो जाता पाकिस्तान का।
काम खत्म हो, पाकिस्तान का काम खत्म है, जल्दी वापस कर दो जैसे है, नहीं तो काम खत्म।
हाँ,
कोई सरकार थी, बॉम्बे हमला हुआ कांग्रेस के सरकार में, कुछ नहीं किया, किया कुछ नहीं किया। अभी तो डींगे हाँकते हैं, हमने एक ही कर दिया वो कर दिया। मोदी ने धारा 370 खत्म कर दी, एक पक्के आम की तो तरह तोड़ के फेंक दी।
आपने कश्मीर में पोस्टिंग रही आपकी,
तीन पोस्टिंग है, मैं कश्मीर में रहा हूँ, मैं 2004 5 7 में रहा, फिर उसके बाद पहले मैं 92 में ग्लेशियर में रहा, मैं उसके बाद जम्मू में रहा, दमाना में।
कब कब रही थोड़ा बताइए मुझे, कब रही? हाँ,
तीन पोस्टिंग है, मतलब 10 साल मेरे जे एंड के के ही हैं।
कैसे कटे वो दस साल जम्मू कश्मीर में उस समय? किसकी सरकार होती थी? कांग्रेस की सरकार?
कांग्रेस की सरकार होती थी 2004-5 में, तो उस टाइम जो हम उसमें थे तंगधार में, एल, एल, एल ओ सी के ऊपर, लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर, तो कम से कम इतनी गोलियां पाकिस्तान फायर करता था, लेकिन हमें आदेश नहीं आता था।
हाँ,
पूछेंगे पूछेंगे, पीछे जो बैठे होते हैं पूछेंगे रुको रुको, और तब तक तो इतने गोले फायर कर देता था, लेकिन अभी तो जवान की जेब में है ऑर्डर, गोली का जवाब गोले से दिया जाएगा। अभी
जब आप थे तो उधर से फायरिंग होती थी, लेकिन इधर से आप चुपचाप बस देखते रहते थे।
शुरू हो जाते थे, चुपचाप बोलते थे नो मूवमेंट, नो मूवमेंट मतलब छुप जाओ, नो मूवमेंट हो जाती थी। सुबह से लेकर शाम को जो है नो मूवमेंट का आदेश होता था कि बाहर नहीं निकलना है, वो फायर करते रहे।
ऐसी आपके सामने कोई कैजुअलिटी हुई हमारे किसी सैनिक की ऐसी फायरिंग से?
क्या क्या कैजुअल्टी हुई हमारे एक सैनिक की हुई कैजुअल्टी, लेकिन उसको उठाने के लिए नहीं, मतलब हमें टाइम लगा, इतना फायर आ रहा था।
उठाने तक का टाइम नहीं मिला।
हाँ, वो रेंगता हुआ टांग में लगी थी, उसको स्प्लेंडर लग गया था गोले का, फिर रेंगता हुआ बंकर में बढ़ा, लेकिन हमें आदेश नहीं आया फायर करो, फायर का जवाब फायर दो, लेकिन अभी नहीं
मतलब अगर आदेश हो जाता तो अपने सैनिक को आप बचा सकते थे।
बचा सकते थे। हाँ, ऐसी कंडीशन थी उस टाइम में।
रिटायरमेंट कब हुआ आपका?
रिटायरमेंट मेरे को पाँच साल हो गए, उन्नीस में मैं रिटायरमेंट हुआ थी,
उन्नीस में रिटायरमेंट हुई। तो कश्मीर में नीचे भी रहे आप, जम्मू में भी रहे, वहाँ की क्या स्थिति थी जो पत्थरबाजी को लेकर काफी बातें करते कश्मीर की?
नीचे जम्मू में भी रहे। हाँ, पत्थरबाजी तो देखो अभी जब से मोदी सरकार है पत्थरबाजी का नाम ही नहीं है। अभी तो देखो पहले लोग जाने से डरते थे जैन का, अभी रिकॉर्ड तो, तो टूरिस्ट गए हैं उधर।
और आपने उन्नीस में रिटायरमेंट हुई तो आपने इसका मतलब पाँच साल भारतीय जनता पार्टी की सरकार, प्रधानमंत्री narendra modi की सरकार में भी काम किया।
जी जी किया,
वो पाँच साल कैसे बीते सूबेदार साहब, मैं जानना चाहता हूँ।
बिल्कुल अच्छे हमारे बीते, हमारी सरकार बहुत अच्छी है, जो हमें बाकी भी भी मिलते हैं, इतने काम हुए, वंदे भारत ट्रेन मोदी ने हिमाचल को दी, एम्स हो गया, मेडिकल कॉलेज हो गया, ट्रिपल आईटी ऊना में हो गई और एनआईटी हमीरपुर में हो गई, अभी स्टेडियम का काम चल रहा है, फिर फोर लेन उधर शिमला वाला फोर लेन का काम चला हुआ लगातार। इतनी तरक्की तो हमने नहीं देखी कांग्रेस के टाइम में, और शायद ना ही देखें अगर कांग्रेस आ गई तो।
ये सब कुछ रट्टा मार लिया क्या? ट्रिपल आईटी दी, ये दिया, वो दिया, सब रट्टा मारे हो।
नहीं नहीं, मैं पाँच साल मैं पाँच साल पाँच साल से जुड़ा हूँ, मुझे पता है कि जोल सप्पड़ में मेडिकल कॉलेज बन रहा है, अभी तैयार हो जाएगा अगले साल में, उसका भी उद्घाटन हो जाएगा।
हाँ। मन नहीं करता कांग्रेस को वोट दे दे, ऐसा क्यों नहीं करता कि कांग्रेस के साथ जाएं आप?
नहीं, हमारा कांग्रेस जो सरकार है एक देश विरोधी सरकार है,
कैसे देश विरोधी कैसे है कांग्रेस?
जो टुकड़े टुकड़े गैंग के आदमी हैं कन्हैया, उनको टिकट दे दिया लोकसभा को। देखो जो इसमें नारे लगाते जेएनयू में, भारत तेरे टुकड़े होंगे, उनको टिकट दे दिया, क्या वो देश विरोधी नहीं है? आपके दिल में नहीं लगता कि आप किसी के दिल में नहीं लगता, हमारे दिल में लगती है जो देश के लिए और झंडे को नीचे फेंकते हैं तो हमारे दिल में लगते हैं, हम फौजी आदमी हैं तो हम तो इसको एक्सेप्ट नहीं करते कभी भी।
और उसका साथ कांग्रेस दे रही है, तो हम कांग्रेस को बाइकाट करते हैं। हम कांग्रेस का इधर कोई आता है तो हमारे घर में मत।
ऐसा कुछ होता है जो कहते थे भारत तेरे टुकड़े होंगे, जब वो लोग जुड़ते हैं किसी पार्टी के साथ तो बहुत गंदा महसूस होता होगा।
हाँ जी, दुख महसूस
आपने तो बॉर्डर पे सेवाएं दी हैं देश की।
यस, हाँ, हमने बॉर्डर के ऊपर सेवा देती, लेकिन जो पार्टी के साथ जुड़ेंगे हम बाइकआउट कर देंगे, पार्टी बाइकआउट कर देंगे। अपने दिल से, हमारे दिल में कांग्रेस नहीं है।
कह रहे अब की बार सरकार बन रही है कांग्रेस की, rahul gandhi प्रधानमंत्री बनेंगे,
ये तो गलतफहमी है। कांग्रेस तो पूरा सफाया हो रहा है इस चीज़ का। आपको पता होगा कि तीसरी बार क्या चौथी बार भी मोदी सरकार आएगी और सैंतालीस तक हमने अगर जिंदा रहे तो हम मोदी सरकार को सैंतालीस तक बनाएंगे और विकसित भारत बनाएंगे और झंडा पूरे विश्व में लहराएंगे।
मोदी सरकार आएगी। आज हम देखते हैं कि कई सारी चीज़ें हैं जो भारत में बनती हैं। पहले क्या था, सारी चीज़ें बाहर से आती थी, आर्मी के लिए कोई हथियार हो या कोई भी, लेकिन आज कई चीज़ें ऐसी हैं जो भारत में बन रही हैं, उसको लेकर आपकी क्या समझ है, क्या सोचते हैं?
देखो साहब, मोदी के आने के बाद हमारे जितने भी बड़े-बड़े हथियार बाहर से मंगवाए जाते थे या लड़ाकू जहाज बाहर से मंगवाए जाते हैं, आज हिंदुस्तान बेच रहा उन चीज़ों को। और हिंदुस्तान में ऐसे ऐसे आर्मी के पास पहले हथियार थे कि वो मतलब वो दस गोलियां आते तो हम उनको एक गोली फायर करते हैं। आज हमारी आर्मी के पास ऐसे ऐसे ऑटोमेटिक हथियार हैं कि वो एक बार ट्रिगर को दबाने से पूरे का पूरा तीस वाला मैगजीन खाली हो जाता है। सांस लेना नहीं मिलती है दुश्मन को, हमारे सामने सांस लेना नहीं मिलती है। हमने श्रीनगर में हमने बहुत ज़्यादा काम किया है। मैं सतारह अठारह साल श्रीनगर में रहा। इसमें जो हमारे ये थी श्रीनगर की मिलिटेंसी फैली थी, मैं चौरासी पचासी में मैं श्रीनगर में चला गया था। फर्स्ट मेरे पाँच साल रहा, उसके बाद दोबारे में डोडा किश्तवाड़ भी रहा, मिलिटेंस मिलिटेंटों के साथ मुठभेड़ भी हुई, उधमपुर भी रहा। उसके बाद मानतलाई आप लोगों ने कभी सुना होगा कि वहाँ पर भी काफ़ी मिलिटेंसी है क्योंकि जंगल वाला एरिया है। तो हमारे पास ऐसे ऐसे मोदी जी ने हथियार दे दिए और ऐसे हथियार जो कि हमें किसी से लेना पड़ते थे, आज हमारे पास हिंदुस्तान के बीच में वो हथियार बन रहे हैं और हम उनको दे रहे हैं। ये सबसे बड़ी एक मायने रखती है चीज कि हिंदुस्तान उन हथियारों को बना रहा और बेच भी रहा और अपने जवानों को दे रहा है। हमारे जवान इतने सुरक्षित है कि वो मतलब कभी भी वो अच्छा मतलब जोश के साथ आ, काम कर सकते हैं। और अगर हमारे सबसे पहले मैंने ये बोला था कि हमारी अगर सीमाएं सुरक्षित है तो जो अंदर काम कर रहे हैं वो तब सुरक्षित है। हमारी सीमाएं सुरक्षित नहीं है तो अंदर जो काम कर रहे हैं, इतने एजेंसी कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, पार्लियामेंट बैठे है, विधानसभा में बैठे है लोग, कोर्ट है, कचहरी है, कुछ भी है, वो तो तभी सुरक्षित है। उन लोगों से पूछो, जे एंड के के बीच में पूछो कि वहां ना कोर्ट कचहरी चलती थी ना कुछ चलता था जब मिलिटेंसी पहली नब्बे में।
तो उनको पूछो क्या जा रहा, क्योंकि अभी वो भी नहीं चलनी है अगर उन लोगों का साथ नहीं होता है या इनके पीछे बड़े बड़े लोगों का हाथ नहीं होता। तो मैं तो नाम नहीं लूंगा किसका बड़ा हाथ था, क्योंकि मिलिटेंसी जब फैलती है तो पीछे किसी का हाथ होता है, तभी वो आगे बढ़ती है।
किसका हाथ होता है पीछे?
नहीं, मैंने बोला ना, नेता राजनेता, नेताओं का राज उसका हाथ होता है। छोटे लेवल का मजदूर का तो नहीं होगा, जो दो रोजी रोटी कमा रहा उसका तो हाथ नहीं होगा उसमें, तो उन्हीं का हाथ था। आज मोदी के राज में बताओ, हमने क्लीन किया है, भाई क्लीन कर दो श्रीनगर को बिल्कुल। और हमारे जो टूरिस्ट है, हम जाते थे, मैं जब चौरासी पचासी में मैं रहा तो हमारी शूटिंगें चलती थी, बॉलीवुड वाले जाते थे, आज ये बने हैं कागजी हीरो, वो जाते थे वहां पर शूटिंग करने के लिए जाते थे और बड़े निश्चिंत होकर करते थे। उसके बाद जब नब्बे में हमारी मिलिटेंसी फैली तो कोई बंद हो गया उनका, रोजी रोटी खत्म हो गई उनकी, कोई मिलिटे कोई ये अपना ये नहीं जा रहे हैं, बॉलीवुड का कोई नहीं जा रहा है। अभी मोदी आने के बाद आप देखो कितनी शूटिंगें शुरू हो गई, सारे जो भी है उनका डेवलपमेंट देखो, ट्रेन पहुंच गए, रोड उनके देखो। श्रीनगर की श्रीनगर की जनता बता रही है कि श्रीनगर में क्या क्या कैसे बदले हो गया, सब कुछ ही बदला। और वो पत्थर मारने वाले सारे गायब हो गए जिनको पांच सौ रुपए देकर वो रोज पत्थर मारने के लिए लाते थे,
पत्थर मारने वाले सब गायब हो गए।
वो सब गायब हो गए। अभी कोई पत्थर मारने वाला नहीं है, है ना, क्योंकि इन लोगों ने दिल्ली में बैठकर उनके हाथों में और श्रीनगर के जो बैठे थे दो चार जो बैठे थे लोग बैठे थे जिनके नाम पर ही राजनीति चलती थी, उन उन बच्चों के हाथों में उन्होंने पत्थर दिया है, उनके हाथ में कलम नहीं दी है। अभी मोदी जी आ गए तो उनके हाथ में कलम दी है, रोजगार दी है, उधर कुछ ट्रेनों के ये खुल रहे हैं वहां पर ताकि बच्चा काम करे और वो खुश भी है, खुशहाल भी चल रहे हैं। इसके बाद और क्या चाहता है आप देखो, ईडी में पूरे जो इंडिया इन्होंने एक ये बनाई है, उसमें ये बता दो एक आदमी कि जो साफ अपनी सेफ इस वाला है वो बता दो, छवि वाला है। लालू अड्डे, अरे बोलते हैं भ्रष्टाचार को पे तू क्या उधर मामे में गया था जेल में, अंदर मामे में क्या घर में गया था, अंदर को मामे थे अंदर कि उनके रिश्तेदारी करने गया था अंदर इतने साल। तो ये सारे कोई है साफ छवि वाला तो उनको एक पिक्चर दिखा दो, है सारे इकट्ठे हाथ लेकर खड़े हो जाते हैं, एक दूसरे का हाथ है दूसरे को बोलते पकड़े जरा मेरा भी हाथ पकड़ो, ऊंचा करते हैं, हैं वो बोलते हैं कि हम साफ छवि वाले, साफ छवि वाला, क्योंकि इनका खाना पीना बंद कर दिया, जो इन्होंने भ्रष्टाचारी की थी वो बंद कर दिया है, इसलिए इनको मोदी बुरा लग रहा है, bjp पार्टी बुरी लग रही है, इसलिए ये लोगों को भाई हम आपको जैसे ही इलेक्शन खत्म होगा तो हम आपको खटाखट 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 आपको इतना एक लाख रुपया देंगे, हम आठ सौ पचास रुपया देंगे। यार कौन सा आपके पास ऐसी कौन सी मशीन आ गई कि भाई दूसरी तरी इलेक्शनों के बाद खटाखट आप देंगे। नंबर दो बात, गरीबी खत्म करते करते नेहरू जी लगे हैं गरीबी खत्म करना, इंदिरा जी ने बोला मैं गरीबी को खत्म करूंगा, राजीव गांधी आए मैं गरीबी को खत्म करूंगा, अब rahul gandhi बोला मैं खटाखट ही गरीबी को एक झटके के साथ कर दे, पे तू अब हमारे को बता करेगा कैसे।
कैसे खत्म करेगा उस गरीबी को भी? क्या तेरे पास है? वो तो है नहीं। वो वो ही मशीन आ गई कि उधर से मैं आलू डालूंगा, उधर से सोना निकलेगा, तब मेरे ख्याल तक वो भी नहीं निकले। अभी तक वो मशीन का उद्घाटन भी नहीं हुआ। कहाँ है वो मशीन? सब
वो तो लालू के बेटे तेजस्वी rahul gandhi के साथी हैं, वो कहते हैं कि 4 जून को भाजपा सरकार सपाचट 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 साफ हो जाएगी। और अखिलेश कह रहे हैं एक फिल्म रिलीज होगी 4 तारीख को 12 बजे, एक थी भाजपा, भाजपा नहीं रहेगी।
अखिलेश को बड़े इससे सोचना चाहिए, तू अपने बाप का नहीं हो सका, तू जनता का क्या होगा? तू बाप को ही तूने दरकिनार कर दिया जिसने ये उस सपा को खड़ा किया था, और वही सपा है जिन्होंने राम मंदिर के ऊपर उन, उनके ऊपर गोलियां चलाई थी। है ये वही सपा है, अभी तक भी लोगों के दिमाग में नहीं आ रही है। ये वही सपा है जिन्होंने उन हथियारों, उन जो इसके थे चोला पहनकर घूमते थे और मंदिर के नाम पर अपना काम कर रहे थे, उनके ऊपर उन्होंने गोलियां चलाई और दुनिया भर की लाशें गिरा दी थी। ये वही सपा है। आज सपा का क्या ढिंढोरा पीट रहा है, अब सपा तो बिल्कुल ही सफाई हो जाएगा, सपा का बिल्कुल सफाई हो जाएगा। कभी वो rahul gandhi से बना रहे हैं, कभी वो उसे मायावती से बना रहे हैं, मगर ये बताओ को कभी आए हैं वो जीते हैं? वो नहीं जीत सकते हैं, क्योंकि उनके काम करने में, उनके नेचर में, उनके सोचने में बहुत ज्यादा फर्क है। वो नहीं सोच सकते। वो कभी बोलते हैं हम तो इन्हीं के भाई हैं और इन्हीं से हम, हम मुसलमान, अरे मुसलमान भी हिंदुस्तान के ही हैं, हम ये नहीं बोलते हैं तू भाई बन, तू राखी बना, हमें नहीं प्रॉब्लम है, मगर तू सबके हित की तो बात कर, जो हिंदू है वो कहाँ जाएंगे? तू मान लिया कि उनका सबसे बड़ा भाई तू ही है दुर्योधन, हम मान लेते हैं, मगर ये तो नहीं हम मानेंगे कि यहाँ पे तू बाकियों को जो हिंदू कम्युनिटी उसको बोल कि नहीं ये नहीं होगा, ये ही मेरे भाई है और मैं ही नहीं का भाई, ऐसा तो नहीं होने वाला।
चलिए देखिए, सेना के लोग इनसे बात करके मुझे कई चीज़ें जानने को मिली और हैरानी रही मुझे कई चीज़ों को लेकर, जो इन्होंने बताया कैसे इनका एक साथी इन्होंने खोया, इन्होंने बताया कैसे कश्मीर की स्थिति होती थी, इन्होंने नागालैंड के जहाँ पर इनकी पोस्टिंग रही वहाँ के बारे में बताया। और ये देखिए सैनिक से प्रिंसिपल और कई बच्चों को इन्होंने तैयार किया होगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोगों ने हमसे बात की। अब तक के लिए इतना ही। मैं अनुज शर्मा, आप देख रहे हैं हिंदुस्तान 9। जय हिंद।